कभी ज़िंदगी में इतनी निराशा होती है कि ऐसा लगता है कि अब शायद जीवन का कोई मतलब ही नहीं बचा है। मन में सवाल गूंजते हैं, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, क्यों मेरे को कोई मदद नहीं कर रहा है। कभी खुद पर गुस्सा आता है, क्यों समय रहते मैंने होश नहीं ली है। कभी ऐसा लगता है कि ज़िंदगी अब बिल्कुल ख़त्म हो गई है, अब कुछ नहीं हो सकता है, दोबारा से शुरू करना इम्पॉसिबल है। अगर कोई इंसान आपको बता भी रहा होता है कि हिम्मत रखो, सब ठीक हो जाएगा, ये सब बातें झूठी लगती हैं। ऐसा लगता है कि आपकी किस्मत बिल्कुल फूटी हुई है। रोना आता है, निराशा सर चढ़कर बोलती है कि ख़त्म कर ले सब कुछ, अब सब बर्बाद हो गया। अगर इतनी भी निराशा आपके जीवन में है तो भी मेरी बात गौर से सुनिए, अभी भी सब कुछ ठीक हो सकता है और ये संभव है। कितनी भी बड़ी निराशा आपके जीवन में आ गई हो, कितना बड़ा फेलियर आपके जीवन में आ गया हो, चाहे कितना भी बड़ा नुकसान आप कर बैठे हो, जीवन अभी समाप्त नहीं हुआ है। जीवन बहुत बड़ा है। कई बार ऐसा होता है ज़िंदगी में कि हमसे गलती हो जाती है, हमसे बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है, समय रहते हमारी सूझबूझ काम नहीं करती है, इस वजह से हमें ऐसा दिन देखना पड़ता है। फिर लोग भी हमें क्रिटिसाइज़ करते हैं, हमारे अंदर और हताशा निराशा बढ़ती रहती है और फिर बुद्धि ठस हो जाती है और काम पे काम बिगड़ने लग जाते हैं। और एक दिन ऐसा लगता है कि ना इज्जत बची, ना पैसा बचा, कुछ भी नहीं बचा है और ना मेरी सेहत अब बच रही है, सेहत भी साथ छोड़ रही है, कुछ भी अब दोबारा से ठीक करना असंभव सा लगता है। तो रुकिए, ज़रा ठहरिए। आप इंसान हैं, आप भगवान नहीं हैं और गलतियां हो सकती हैं। तो सबसे पहला स्टेप स्वीकार कीजिए कि ये हो गया है। अगर आपकी कोई गलती है तो हाँ, मुझसे गलती हो गई है, किसी दूसरे की वजह से कुछ हुआ है, हाँ भले ही ये किसी दूसरे की वजह से हुआ है, लेकिन मुझे समय रहते पता नहीं चला, इसलिए ये हो गया और ये हो गया है, अब इसे स्वीकार करना पड़ेगा। रोने का मन कर रहा है तो फूट फूट कर रोइए, जितना मन कर रहा है रोने का खूब रोइए। रोना कोई बुरी बात नहीं है। जब आप एक बार दिल खोल कर तड़प तड़प कर रोते हैं तो आप बहुत हल्का महसूस करते हैं। कभी-कभी बहुत ज़्यादा रोना भी अच्छा होता है, ये भी एक तरीके की थेरेपी देता है आपको। तो रोइए, अपने आप पर गुस्सा आ रहा है, चार बात सुनाइए अपने आप को, दे दीजिए दो गालियां अपने आप को, कोई बात नहीं, निकाल लीजिए अपने अंदर की भड़ास।
अपने आप को कोसने के बाद, रोने के बाद शांत हो जाएंगे आप। वो जो उबाल सा आ रहा था अंदर, वो सब शांत हो जाएगा। शांत हो जाइए, बोले हाँ मेरे में उस वक्त अकल कम थी, मेरे से हो गई गलती, और ये गलती भी ऐसी हुई है जिसे संभालने में वक्त लगेगा, लेकिन वक्त ही लगेगा और वक्त बहुत है, सब संभल जाएगा। एकदम से नहीं संभलेगा, लेकिन एक दिन ज़रूर संभल जाएगा। और मुझे बाउंस बैक करना है तो करना है। ये सिर्फ कहने की बात नहीं है, मुझे कर कर दिखाना है। तो जब आप फूट फूट कर रोने के बाद, अपने अंदर की फ्रस्ट्रेशन को रिलीज़ करने के बाद अपने आप से इस तरीके से बातचीत करेंगे, तो आप उस महत्वपूर्ण इंसान से बात कर रहे हैं जो इंसान सब कुछ ठीक करेगा, और वो महत्वपूर्ण इंसान आप ही हैं। अगर आप कुछ बिगाड़ सकते हैं तो आप कुछ बना भी सकते हैं। अपने ऊपर भरोसा रखिए। कुछ घटनाओं से बहुत बड़ा होता है जीवन। किसी भी घटना में अटकने की बजाय हमें जीवन में लगातार चलना होता है। तो स्वीकार कर लीजिए, हो गई है मुझसे नालायकी, हो गया मैं बर्बाद, नहीं बची इज्जत, नहीं बचा पैसा, सब कुछ खत्म हो गया, लेकिन मैं तो बचा हूं ना, और मैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हूँ। नई शुरुआत भी तो करते हैं ना लोग। तो जैसे ही आपने अपने आप को ये बोला कि सब कुछ खत्म हो गया, लेकिन मैं बची हूं अभी, मेरा वजूद है अभी, और मेरा वजूद है तो मैं दोबारा से भी इसको बना सकता हूँ। बस बस वही एक टर्निंग पॉइंट होता है जहाँ पर आपकी ज़िंदगी बदलनी शुरू हो जाएगी। क्योंकि ऐसा आपके अकेले के साथ नहीं हुआ है, ऐसा कितने लोगों के साथ हुआ है जिनकी बरसों की मेहनत खाक हो जाती है। एक पल में ऐसा लगता है कि जैसे उनके सपनों का महल टूट कर बिखर गया हो। लेकिन उन लोगों में पता है क्या खासियत होती है? वो यही खासियत होती है कि वो मनाते हैं उस चीज़ का शोक, अपने अंदर को खाली करते हैं, लेकिन उसके बाद वो जो अपने आप से कहते हैं वो यही कहते हैं कि मैं हूँ, मुझे अपने ऊपर भरोसा है और मैं सब कुछ ठीक कर सकता हूँ। और बस यही इंटरनल डायलॉग्स हिम्मत दे देते हैं और फिर से आप निकल पड़ते हैं सब कुछ करने के लिए। क्योंकि अब क्या हुआ, वो इमोशनल क्लाउड जो था आपके अंदर वो आपने हटा दिया, और इमोशनल क्लाउड हटते ही क्लैरिटी आ गई। अब आप चार लोगों से मिलेंगे, बात करेंगे, नए तरीके खोजेंगे, कुछ नया सीखना है तो सीखेंगे, कहाँ से किससे पैसों की मदद लेनी है, आपको सब कुछ अब जो है ना आपका दिमाग चलने लगेगा उस पॉजिटिव डायरेक्शन में। लेकिन अगर आप अपने अंदर भर कर बैठ जाते, उन्हें सबको दबा कर बैठ जाते और अपने आप से कभी बात नहीं करते, तो यकीन मानिए कोई भी आप पर भरोसा नहीं करता, ना आपके घर वाले और ना ही आपके कोई दोस्त और बाहर वाले, कोई भी नहीं भरोसा करता। लेकिन जब आप अपने अंदर अपने आप को खाली कर कर खुद पर भरोसा दोबारा से करते हैं और आप पूरे कॉन्फिडेंस से लोगों को बताते हैं कि अब आप क्या करने वाले हैं, तो कुछ अच्छे लोग आपका साथ देने आ जाते हैं।
और अगर शुरुआत में कोई बहुत ज़्यादा साथ भी नहीं दे रहा होता तो आपके अंदर एक जुनून होता है, एक जिद होती है कि मुझे अपना साथ खुद देना है। और वो जुनून और जिद देखकर जब आप आगे बढ़ते हैं उसके साथ, अपनी उस जुनून और जिद के साथ, तो आपको रास्ते मिलते हैं और फिर धीरे धीरे कारवां शुरू हो जाता है। लोग आपके जो क्लोज लोग हैं पहले वो आपके सपोर्ट में आ जाते हैं और फिर धीरे धीरे जैसे जैसे आपको सफलता मिलती जाती है जो आप करना चाहते हैं उसमें और लोग भी आपके साथ आते चले जाते हैं और ऐसे ही वक्त बदलता है। बस इसमें क्या करना होता है, आपको पेशेंस रखना होता है। तो दूसरी चीज़ क्या है, पेशेंस। ना तो एकदम बिगड़ा ना एकदम सुधरेगा। अगर आपने पेशेंस रख लिया और आपने समझ लिया कि इतनी बड़ी ज़िंदगी है, ये चंद महीने, ये कुछ दिन सब भूल जाएंगे, मैं भी भूल जाऊंगा और बाकी सब लोग भी भूल जाएंगे। याद क्या रहेगा, मेरा बाउंस बैक करना। उस चीज़ को बार बार रिमाइंड कराइए कि ये जो मेरी स्ट्रगल है इसकी भी स्टोरी लिखी जा सकती है। एग्जाम्पल सेट करने का मौका मिला है। जब भी कोई बहुत बड़ी परेशानी आए तो भगवान का शुक्रिया अदा, अदा कीजिए और बोलिए कि मुझे लाइफ में एक एग्जाम्पल सेट करने का, एक रोल मॉडल बनने का, एक हीरो बनने का, एक विनर बनने का एक मौका मिला है। क्योंकि जब आप अपनी ये जो स्ट्रगल अभी आप फेस कर रहे हैं इसे सक्सेस में कन्वर्ट कर लेंगे तो सक्सेसफुल आदमी की तो हर एक बात ही ना इंस्पिरेशन देने वाली बन जाती है। तो जब आप ये माइंडसेट रखेंगे तो माइंडसेट अच्छा होने से लाइफ में सब कुछ सेट हो जाता है। माइंड के सेट होते ही ऑल सेट लाइफ में। तो वो पेशेंस रखिएगा, क्योंकि कई सारे ऐसे लो मोमेंट आएंगे कि जब आप आगे बढ़ रहे होंगे फिर से कुछ लोग आपको उल्टी सीधी सलाह दे के अरे हाँ ऐसा दोबारा से शुरुआत करनी बहुत मुश्किल है, अरे बड़ा मुश्किल है दोबारा से उस लेवल तक पहुंचना, इतना आसान नहीं है, ये दिक्कतें हैं वो दिक्कतें हैं, कहीं ना कहीं आपकी टांग खींचकर आपको वापस पीछे लाना चाहेंगे। लेकिन आपको पता है कि इस तरीके के लोग होते हैं रास्ते में जो अपनी बाहें ऐसे फैलाकर आपको खींचना चाहते हैं। आपको भी उन बाहों से बचकर आगे बढ़ना है और पेशेंस रखना है। बीच बीच में फिर भी लो मोमेंट आएंगे, कई बार आपको फिर से पुरानी झलकियां आपका मन दिखाएगा, आपकी हो सकता है आंखें भर आए, हो सकता है आपको दिक्कतें लगे कि आप इतना पैसा उठा रहे हैं या कोई सपोर्ट नहीं कर रहा है, किसी बात से दिल फिर से भरा है, फिर रो लीजिएगा थोड़ी देर, फिर हल्के हो जाएंगे और फिर आगे बढ़ जाइएगा। तो इस तरीके से अपने आप को हल्का कर कर आप आगे बढ़ते रहेंगे। लेकिन जब आप अपने आप से नेगेटिव बात करना शुरू कर देंगे तब आप दूसरे लोगों के हल्का करने से भी कभी हल्के नहीं होंगे। तो बस एक बात का खास ख्याल रखना कि अपने आप से हमेशा पॉजिटिव ही बात करना, क्योंकि सिर्फ एक यही बात है ऐसी है, आपका खुद के साथ पॉजिटिव रहना, जो आपको किसी भी मुश्किल परिस्थिति से आगे बहुत बेहतर ले जाएगा। लेकिन जब जब भी आप अपने आप से कोई भी नेगेटिव बात कहेंगे तो आपके अंदर जहर घोल देगा और आपकी निराशा चौगनी होकर आपके सर पर बैठ जाएगी। लेकिन जब जब भी आप अपने आप से कुछ पॉजिटिव बात कहेंगे तो बाहर की दुनिया में कितना भी भूचाल मचा हुआ हो, आपके अंदर शांति हो जाएगी। और आपके अंदर की शांति ही है जो आपको आगे बढ़ाती है। आपके अंदर का जो मोटिवेशन बना रहेगा, जो एक सेल्फ मोटिवेशन आप अपने आप को देंगे, क्योंकि आपसे बेहतर आपको कोई जानता ही नहीं है, ना कभी कोई जान पाएगा। और आप अपने आप से पॉजिटिव बात करेंगे तो वो जो पॉजिटिव बात करने की जो एक आदत आप जो है ना अपने अंदर डाल लेंगे, वही है जो आपको कदम दर कदम आगे बढ़ाता चला जाएगा। और जब धीरे धीरे वक्त बदलता है ना तो लोगों के बोल बदल जाते हैं आपके लिए, के सुर बदल जाते हैं। और फिर वही जो ये पहले कह रहे होते हैं कि नहीं बहुत मुश्किल है, होगा नहीं, वही कहने लगते हैं हमें तो पहले से ही तुम्हारी काबिलियत पे बहुत ज़्यादा भरोसा था कि तुम सब कुछ कर लोगे, अरे यार तुम तो इंसान ही बिल्कुल अलग हो, तुमसे तो सीखने को बहुत कुछ है, तुम तो रोल मॉडल हो, अरे भाई हमें भी बताओ कैसे किया। ये सब सुनना तब नसीब होगा जब आप पहले अपने आप को ये सब सुनाएंगे कि वो दिन आने ही वाला है जल्दी कि जब मेरे कानों में दूसरे लोगों की ये बातें पड़ेंगी। पहले से ही आप अपने अंदर वो इमेज सेट कर लीजिए, क्योंकि जो अंदर की दुनिया में सेट है वो बाहर बन ही जाएगा, आज नहीं तो कल बन ही जाएगा। लेकिन अगर अंदर की दुनिया में आपने तस्वीर नहीं बनाई तो बाहर की दुनिया कितनी भी कुछ भी आपके लिए बनाने की कोशिश कर ले, हर चीज़ आपके लिए असंभव हो जाएगी। तो मैं जो आपको समझाना चाह रही हूँ वो ये है कि मुश्किल समय में आपके इंटरनल डायलॉग्स कैसे हैं और किस तरीके से आप अपने ओवरवेलमिंग इमोशंस को हैंडल करते हैं। अपने आप को मोटिवेशन की डोज देते रहें और अपने हैवी इमोशंस को रिलीज करते रहें। अपने आप को क्रिटिसाइज करने से बचें और दूसरों से उम्मीद लगाने से भी बचें। खुद पर भरोसा कर कर आगे बढ़ें, क्योंकि आप अकेले आए थे। लोगों की भीड़ में भी अकेले ही आपको अपनी ज़िंदगी बनानी होती है और अकेले ही आप इस दुनिया से जाएंगे। तो एकला चलो, जब एकला चलो वाली उस पर आप आगे बढ़ेंगे, जो इंसान एकला चलो पर आगे बढ़ता है ना और कुछ एक मंजिल बना लेता है, तो उसके आगे पीछे हर जगह हजूम अपने आप आ जाता है। लेकिन जो पहले ही चार लोगों के साथ सेफ तरीके से चलने की कोशिश करता है, पहली बात तो लोग चलने को तैयार ही नहीं होते हैं, चलते हैं तो थोड़ी थोड़ी दूरी में आपको छोड़ते चले जाते हैं, क्योंकि सच्चाई तो यही है, कड़वी है लेकिन सच्चाई यही है।
कि जो इंसान सफल है, जो इंसान हिट है, जो इंसान फिट है, जो इंसान दूसरे का करने लायक है, पूछ उसी की है। तो ज़िंदगी में कितनी भी निराशा हो, बस तुम अपने आप से निराश मत होना। तुम अपने आप से तभी भी प्यार करना, अपने ऊपर भरोसा रखना और सब कुछ फिर से ठीक हो जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि क्या करना है। सब साइकोलॉजी का गेम है, अपनी साइकोलॉजी को सेट रखना, सब कुछ सेट हो जाएगा। ये वीडियो ज़रूर लोगों के साथ शेयर करना। किसी एक को भी अगर आपने उम्मीद दे दी, उसका जीवन बचा लिया, तो ईश्वर वैसे ही आपसे प्रसन्न हो जाएंगे। आप अपना खास ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में।